आगरा विकास प्राधिकरण की टीम ने छीपीटोला सब्जी मंडी परिसर में अनधिकृत रूप से संचालित कई प्रतिष्ठानों को सील कर दिया है। प्रतिष्ठान मालिकों का आरोप है कि नगर निगम ने उन्हें लीज पर दुकान दी थी। कार्रवाई करने से पहले आगरा विकास प्राधिकरण ने कोई नोटिस नहीं दिया था।
छीपीटोला सब्जी मंडी की कई दुकानें शनिवार को सील कर दी गईं। यह कार्यवाही आगरा विकास प्राधिकरण के अधिकारियों ने की। इससे दुकानदारों में हड़कंप मच गया। ज्वाइंट सेक्रेटरी सोमकमल सीताराम ने बताया कि इन दुकानदारों के संचालकों को काफी समय पहले सिकंदरा मंडी में स्थानांतरित होने के लिए नोटिस जारी किए गए थे, फिर भी वे अनाधिकृत रूप से यहां कारोबार कर रहे थे।
यहाँ पे कार्रवाई ये हो रही है कि यहाँ पे जो सब्जी मंडी थी वो शिफ्ट हो चुकी है सिकंदरा, और जो लोग यहाँ पे रह गए हैं वो अवैध तरीके से रह गए हैं, तो बस उनको खाली कराने की कार्रवाई हो रही है। नहीं मतलब मतलब ऐसा जब हम खाली कराएंगे तो इसको ना मतलब हम लोग अपनी मतलब वो तारबंदी और है ना अपना जो गार्ड जो है वो यहाँ पे छोड़ा जाएगा और उसके बाद इसको जल्द से जल्द इसको अलॉट कर दिया जाएगा।
छीपीटोला सब्जी मंडी समिति के सचिव रियासत अली का आरोप है कि नगर निगम ने दस हजार रूपए लेकर 1974 में लीज पर दुकानें दी थी। वह लगातार किराया भी दे रहे हैं। सील करने से पहले आगरा विकास प्राधिकरण ने कोई नोटिस नहीं दिया। कुछ लोग मंडलायुक्त अमित गुप्ता से भी मिले थे। मंडलायुक्त ने आश्वासन दिया कि उनके साथ अन्याय नहीं होने दिया जाएगा।
मामला ये है कि 1974 में, 73 में, 72 में नगर महापालिका ने ज़मीन की कीमत 125 रुपये पर गज के हिसाब से लिख के देकर इसकी लीज की गई थी। ऐसा होता है कोई भी सरकारी डिपार्टमेंट, चाहे वो एडीए हो, चाहे नगर महापालिका हो, चाहे आवास विकास हो, कोई भी डायरेक्ट ज़मीन नहीं बेचता है, पैसे लेके लीज करता है। आज भी शहीद नगर भी लीज पे है, स-, संजय प्लेस पूरा लीज पर है, पूरा बोदला लीज पर है। आजकल जितनी भी प्रॉपर्टियां एडीए की हैं सब लीज पे हैं, उसके बाद ये फ्री होल्ड करते हैं। तो ये फ्री होल्ड नहीं हुई है? फ्री होल्ड, फ्री होल्ड दो हो चुकी है और अभी, अ, पिछले साल बाईस, बाईस, अ, दो हज़ार बाईस में कई लीज को ट्रांसफ़र भी की गई है, एक फ्री होल्ड भी की गई है 5 नंबर।
आगरा विकास प्राधिकरण की टीम जब सील लगाने पहुंची तो छीपीटोला सब्जी मंडी में हड़कंप मच गया। कारोबारी आरोप लगाने लगे कि अदालत में प्रकरण विचाराधीन होने के बाद भी सील लगाने की कार्यवाही की गई है। SeaNews के लिए मनीष जैन की रिपोर्ट।